मेरा नाम है हार्दिक और आपका बार फिर से स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। तो आज के वीडियो में हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसका इस्तेमाल अगर आप बारिश के टाइम अपने पौधों के अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये आपके पौधे के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती है। आप सही सोच रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ fitkari की। fitkari ऐसे तो हमारे पौधों के लिए बहुत अच्छी खाद है और साथ ही साथ इसको पानी को साफ़ करने में भी इस्तेमाल में लिया जाता है, पर कुछ परिस्थितियों में अगर आप fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके पौधे के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती है। जिसमें से एक एक टाइम होता है बारिश के टाइम आपको कभी भी fitkari का इस्तेमाल नहीं करना। क्यों नहीं करना और सारी बात की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो फटाफट से इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। और हमारे चैनल पर पहली बार आए और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में मैं ऐसा बेहतरीन कंटेंट लाता रहता हूँ। ऐसे तो fitkari हमारे पौधे के लिए बहुत ही अच्छी खाद है, हमारी मिट्टी को एसिडिक बनाती है, पर बारिश के टाइम हमें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। क्योंकि बारिश के टाइम जैसे कि आपको पता ही है मिट्टी में नमी बहुत ही ज़्यादा होती है और इस इस नमी में आप fitkari का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है, क्योंकि जो fitkari होती है वो अम्लीय प्रकृति की होती है, यानी एसिडिक प्रकृति की हमारी fitkari पाई जाती है। और इतनी नमी वाली मिट्टी में अगर आप अम्लीय खाद इस्तेमाल करेंगे यानी fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो इससे होगा क्या, जो आपका पौधा है वो पोषक तत्व अब्जॉर्ब भी नहीं कर पाएगा और जो आपके पौधे की ग्रोथ है वो रुक जाएगा। इसलिए आपको एक बात माननी पड़ेगी कि बारिश के समय आपको कभी भी अपने पौधों में fitkari का इस्तेमाल नहीं करना, वरना ये आपके पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती है। और साथ ही साथ बारिश के टाइम के अलावा भी काफ़ी सारे ऐसे टाइम होते हैं जिनके अंदर आपका fitkari का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसकी भी हम वीडियो में आगे बात करेंगे। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब बारिश का मौसम नहीं हो तब भी आप fitkari इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको कभी fitkari ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि अगर आप fitkari का ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करेंगे तो इससे होगा क्या, जो आपकी मिट्टी में जो सूक्ष्म जीव और जो आपके पौधे के लिए फ़ायदेमंद बैक्टीरियाज है वो आपकी मिट्टी से ख़राब हो जाएंगे और ये आपकी मिट्टी को ख़त्म कर सकते हैं और फिर मिट्टी के न्यूट्रिशन कम होने के कारण जो आपके पौधे हैं उसकी ग्रोथ भी रुक जाती है। कभी भी आपको fitkari का ऐसे पौधे में इस्तेमाल नहीं करना जो बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं और अभी अभी बीज से उगे हैं। अगर आप ऐसे पौधे के अंदर fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो होगा क्या, जो आपकी मिट्टी, जो आपके छोटे पौधे होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और इतनी वो अम्लीय प्रकृति की मिट्टी में सेट हो नहीं पाएंगे और वो आपके पौधे ख़राब हो सकते हैं। इसलिए आपको एक बात का ध्यान रखना है कि कभी भी ज़्यादा छोटे पौधों के अंदर आपको fitkari का इस्तेमाल नहीं करना। और आपको ये भी नहीं सोचना कि fitkari एकदम बेकार है, fitkari हमारे पौधे के लिए एक बहुत ही यूज़फुल खाद है। बस हमें ये जानना होता है कि fitkari का हमें कौन से समय पर इस्तेमाल करना चाहिए, साथ ही साथ कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। fitkari का इस्तेमाल कभी भी आपको ऐसी मिट्टी के अंदर नहीं करना चाहिए जो बहुत ही ज़्यादा सूखी है, यानी जिस मिट्टी के अंदर आपने काफ़ी दिनों से पानी नहीं डाला, ऐसी मिट्टी के अंदर आप fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो जो पौधे को उसकी ज़रूरी नमी मिल रही थी उस सूखी मिट्टी से भी वो भी खत्म हो जाएगी और जो आपका पौधा उस मिट्टी के अंदर उग रखा है तो वो भी मुरझा जाएगा। तो इसलिए fitkari का इस्तेमाल करने से पहले आपको क्या करना होगा, उसमें एक दो दिन पहले ही आप अच्छे से पानी डाल दीजिए और फिर एक दो दिन बाद आप fitkari का इस्तेमाल अपने पौधों में कर लीजिए। कभी भी सूखी मिट्टी में आप fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। और आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि अब तो हमें fitkari का इस्तेमाल करना बंद करना पड़ेगा, पर fitkari एक बहुत ही कमाल की खाद है हमारे पौधे के लिए। बस हमें जानना है कि हमें इसे किस वक्त इस्तेमाल करना है। हर चीज़ की एक लिमिट होती है कि हमें उसे कितनी चीज़ में इस्तेमाल करना है, तो वैसे ही fitkari की भी एक लिमिट है और टाइम है, बस हमें उसे जानना है कि किस समय हमें fitkari का इस्तेमाल करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो हमें fitkari का इस्तेमाल करना चाहिए और साथ हमें कब fitkari का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ जो गुलाब जैसे पेड़ होते हैं उनके लिए fitkari एक बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। उनमें बारिश को छोड़ के आप बाकी मौसम के अंदर fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे, क्योंकि अम्लीय प्रकृति की जो गुलाब के पौधे का अम्लीय प्रकृति की मिट्टी काफ़ी ज़्यादा पसंद होती है तो आप गुलाब जैसे पौधे के अंदर भी इस fitkari का इस्तेमाल करेंगे तो आपको उनके अंदर भी बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और साथ ही साथ गुलाब के साथ आप अपने बाकी पौधों में भी इसका इस्तेमाल करेंगे, गुड़हल, गुलदाउदी और बहुत ही सारे मोगरा, मधुमालती, इनके अंदर भी आपको fitkari का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। ऑल ओवर आप इसके सभी तरह के पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया खाद है जो एसिडिक प्रकृति की होती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने जान लिए fitkari के बारे में पूरी जानकारी। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। I hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो।